लुआज़ दर्शकों को पेश करने वाले हैं आज हम एक बहुत एक खास विशे पेश करेंगे और उस पर बहस भी करेंगे कश्मीर के पश्चिमी इलाके में बॉर्डर के करीब गला काट कर दो जवानों की हत्या कर दी गई है इस हादसे से पुरा देश सद्मे में ढूबा हुआ है इस तरह की घटनाएं हमारे लिए कोई नई बात नहीं है ऐसी घटनाएं एलोसी पर अकसर होती रहती है और हम ये अकसर सुनते ही रहते हैं हमारे देश के बॉर्डर पर दिन रात पहरा देने वाले सेना के वीर जवानों पर दुश्मन हमेशा ही कहर ढ़ाते रहे हैं बॉर्डर की इलाके में न सिर्फ सेना के वीर जवान बलकि हमारे देश के कई आम नागरिक भी शहीद हो चुके हैं और इसी विशे पर आज हम यहां चर्चा करेंगे हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आज हमारा पहला सवाल मेजर तिरुमल गांदी जी से है हमारे देश का सिपाही जब शहीद होता है चाहे वो गोली से हो किसी हादसे से हो या फिर गला काटने से हो तो उसे हम उगरवादी या अतंगवादी हमला कह देते हैं लेकिन अगर अचानक कोई जवान गुम हो जाए या फिर लापता हो जाए उसकी क्या वज़ा हो सकती जरा ये बताईए देखिए जब भी फोर्स का जवान या फिर आफिसर लापता हो जाता है और ये खबर मीडिया में आती है तो हमें ही नहीं बलकि पूरे देश को इस पर दुख होता है ये तो हकीकत बात है हर कोई जानता इस तरह का हाथसा जब कभी भी हमारे देश में होता है तो सच्चाई को बाहर लाने में बहुत वक्त लगता है अब आप बताईए कि इसकी वज़ा क्या है तो हमें पता नहीं चलता वो हमें उस वक्त पता चलता है जब ऐसे मामले हमारे सामने आते हैं उसकी वज़े क्या है ये जानने के लिए हमें बहुत वक्त लगता है ये बात आप ही जानते हैं कितने जवान शहीद होते हैं उनका सर कार दिया जाता है लेकिन हम क्या कर पाएं आकर हमारा देश क्या कर पाएं हर रोज हमारे देश में ऐसी घटना घटी रहती है फिर भी हमारे राजनीता कुछ नहीं कर पाते हैं इसकी वज़ा क्या है क्यों है इसा यह सब एक राजनीतिका ही खेल है हर कोई अपनी ही सीट बजा कर रखने के लॉसी पर कोई ब्लैक मैजिक नहीं चलता है और ना चलेगा गायव होने के पीछे कोई नगी चलती रहेगी या पिर इसे रोकने के लिए कोई कदम उठाया जाएगा इस तरह की घटना आगे भी हो सकती है इस बात से इंकार नहीं कर सकते हम लोजी को क्रॉस करके उस तरफ लॉसी पर अपना फस दिभाते हुए गायब हो गया वो बॉर्डर पर अपने देश की रक्षा के लिए अर्द सैनिक बलो की एक टुकडी का नौजवान था जिसका नाम था बासू उस जाबाज सिपाही के लापता होने की वज़े से उसके घर वालों पर क्या गुजरिए आईए ज़रा हम देखें पता नहीं इस वक्त मेरा बिटा किस हाल में होगा मुझे उसे एक बार देखना है मेरा दिल केर है मेरे बच्चे को कुछ नहीं हुआ होगा सरकार से मेरा दिवेदान है कि उसका जल्दी से बता लगा है राजनेताओं को इसका जवाब देना ही होगा वासू को ढूंड कर लाना होगा बाब आपकी देखवाल कर रहा है बच्चों का फर्ज है प्राइण के बाब देख़ा कर्वार ये लोः थेजित अए कर्या कोर्या को रहाँ में तोल प्रूँसे रहाँ कार्शाम कर्वार कर्शाम कर्शाम क्वित झाल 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 मेरा बस चले तो सारे इंडियन्स को ऐसे ही तडपा तडपा कर मारों क्योंकि तुम लोगों का कोई धर नहीं है तुम लोगों का कोई मकसद भी नहीं है तुम सब को चुन-चुन कर मारने के लिए ही मैंने ये वर्दी पहनी है मेरे सीने में तुम लोगों के लिए सिर्फ नफरत है सिर्फ नफरत मेरा एक ही मकसद है एक ही सपना है और एक ही देश है मेरा अपना देश मैं अपने देश का एक दिन का भी तुम्हारे हाथ नहीं लगने दूगा तुम लोग हमारे देशवासियों को तरपा तरपा कर मार रहे हो उसका बदला मैं कैसे लूँगा जानते हो तुम्हारे सर काट कर जब तक यहां माजूद तुम में से हर एक का सर में काट काट कर बदला नहीं ले लेता तब तक मेरे सीने में लगी आग बुझ नहीं पाएगी और मैं चैन से सो नहीं पाऊंगा तुम्हारे सारे साथियों को तुम्हारे सारे खांदान को जब तक कश्मीर पाकिस्तान को नहीं मिल जाता मैं चैन से नहीं रहने दूँगा जिसने भी यहां से भागने की कोशिश की तो उसका सर काट कर एलोसी पर फेक दूँगा तुम्हारी जिन्दगी अब तुम्हारी नहीं रही वो मेरे हाथ की कटपुतली बन गई है तुम्हारी मौत का फैसला अब मैं करूँगा मैं अब तुम्हारा मालिक हूँ आज किसकी मौत लिखी है ये जानने के लिए सब तयार हो जाओ सौट तुम लोगों के आद्मियों के हाथ हो ही तुम लोगों को मरवाओंगा जिसे कुछ दिन जीना है वो दूसरे को मारेगा नहीं तो हमारी गोली उसे मारतेगी कि लिएन जीन येद वोगों के वेदी लिएन के हुष झाताओ प्रड़ के लुमका नहीं वुमका येदिए है कि लिए अग्रव बख़ के लुम को लिए समझे लिए विए बभली बहींपताओ वेदशने के लिए लख़ाह कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि मैं तविल्लाडू के छोटे से गाउं में पैदा हुआ है आज पाकिस्तान की जेल में अत्याचार जेल रहा हूं जिसका कारण है मैं एक इंडियन हूँ मैंने पहले कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि देश क्या होता है लेकिन देश का सिपाही बना तो देश की कीमत समझ में आई मैं जब छोटा था तब बहुत शैतानी करता था किसी की नहीं सुनता था अगर कोई कुछ समझाता तो मैं उसका उल्टा ही करता इसलिए सबसे कमजोर स्टूनेंट था टीचर्स की बातों को हमेशा मजाख मोड़ा दिया करता ये भी नहीं समझता था कि राष्टरगान की इज़त देश की इज़त होती है कोई कुछ भी कहता मैं अपने शैतानी से बाज नहीं आता मेरे बड़े पिताजी का बेटा, मेरा बड़ा भाई प्रकाश मेरे बिलकुल उल्टा था वो बहुत सद्धांतवादी था वो हर चीज में पॉफेक्ट था बहुत बड़ा देश भक्त उसके दिल में एक है इच्छा थी देश की सेवा करना आटवी क्लास में वो NCC में भरती हो गया मैं भी हो गया पता नहीं ये मेरे भाई के प्यार की वज़े से हुआ या फिर मेरे शौक की वज़े से हुआ मेरी कलास के एक लड़की ने NCC में जाने के लिए हाथ उठाया और मैंने भी उठा दिया मेरा भाई अपने आपको मिल्टरी का जवान समझने लगा था NCC के टीचर जो भी उसे बताते वो दिलो जान से वही करता लेकिन मैं मैं अभी भी ठीक उसका उल्टा ही करता उस लड़की को लाइन मारने के चक्कर में मैं हमेशा NCC टीचर की मार खाता लेकिन फाइनली मैं NCC का सीरियस के डिट बन गया और वो लड़की भी सीरियस के डिट बन गई मैं किसी काम में भले ही सिंसिर न रहा हूँ लेकिन एक बात में ज़रू सिंसिर था दोस्तों के साथ मिलकर पूरे गाउं में उधम मचाना मैं और मेरे भीया NCC, स्कूल, कॉलेज, मंदिर, गाउं, शहर कहीं भी हो सासा जाते थे, लेकिन जब घर जाते तो अलग हो जाते जिसका कारण है मेरे पिताजी मखन लाल और बड़े पिताजी सूरज लाल दोनों में बरसों से दुश्मनी चली आ रही है दोनों की ही दुकाने मंदिर के पास आमने सामने है बस थोड़ा भूत कारण मिला नहीं कि दोनों ने लड़ना शुरू कर दिया अक्सर होता ये कि लड़ाय होती उन दोनों भाईयों में और बली चड़ते हम दोनों ना बाबा, मैं अपनी बड़ाई चोड़कर आपके साथ चुट्टे बैजे किनू ये मुझे नहीं होगा कल से तु मेरी दुकान पर मेरे साथ बैठेगा हमें उससे आगे बढ़ना है और अपनी दुकान को बड़ा बनाना है बस हम दोनों भाईयों को कॉलेज चुड़वा दिया और दुकानों पर बिठा दिया की सिरुआ और जल्दी से पारच आने कर आओ कर आओ किती देन से खळया अधर रिभा में कर दो कि आपल hoş है ये बोरियाँ उठाने के लिए कुछी दिन के लिए है कुछी दिनों के लिए हम लोक यू झारे आर कश्मीर जा रहे हैं वरना हमें अपनी बढ़ाई की सारी डिगरी पर आख लगा के फूग नहीं पड़ेगी हम कश्मीर जाएंगे वहां बारों मेने ठन रहती है हर वक्त कंबल ओड़के सोई रहेंगे हां वह तो ठीक है पर कश्मीर क्यों जा रहे हो मल्ली का ज़े मिलने जा है यह पागल लड़ाई जालों में एक बार होती है बार बार नहीं 1971 में लड़ाई होती हुई थी कि नहीं उसके बाद के बुई 1999 में कारगिल यूद हुआ उसके बाद कोई लड़ाई हुई क्या फेट बर खाना खाके पूरे कश्मीर में आराम से घुमते भे रहेंगे अगर बीच में कोई लड़ाई ही तो छुट्टी लेकर गाउं चले आएंगे अरे सरकार ही नौकरी है भाई तुझे मैं खास बाद बताता हूं गवर्मेंट में बहुत सारे डिपार्टमेंट है लेकिन हरे डिपार्टमेंट को पीने के लिए नहीं मिलता है लेकिन एक को मिलता है वह है military वाले क्योंकि उनको सबसे जादा रिष्क उठानी पड़ती है इसलिए उन्हें पगार के साद्ट ड्रिंग भी मिलत बहुत बढ़िया आप बहुत को जानते हैं अगर मैंने एंसीची ठीक से की होती न तो मैं भी जानता नहीं मुझे एंसीची वालों नहीं बताया एक रात में और कितने जटके देने वाले तुझे और सच्चा ही बताता हूं हमारे घर की दिवार पर फोटो लगी है वो मेरे गुरू है मैं उन्हीं के बताय रास्ते पे चल रहा हूं और अब मैं तुम्हारा गुरू तुम मेरे बताय रास्ते पे चलोगे किसी भी वक्त हमें यहां से निकलना पड़ेगा तयार रहो पर यह बाई आके बढ़ना कि यह इतना क्यों डर रहें यह पार्मोलेटी है बास चला कि अब आपके अब इस अब टेंशन मतले भाई सर्थीक हो जागा मैंने कहें बात कि यह तो यह सोच रहा होगी तो क्या होगा वह नहीं सोच रहा हूं भाईया आपने अशराब मिलती है वही सोच रहा हूं तुम्हें मेरी बात में डाउट हो रहा है क्या लगता है यह कुछ और ही सोच रहा है किसी से पूछ कर कंफर्म कर लूँ कि बैया किसी सर एक फिनिट इदर रही है क्यों कि वह जो वहां बैठें वह वो क्यों इंटर्व्य ले रहे हैं वह भी बिए सेफ के ऑफिसर हैं नहीं वह बाद तु चुपकर तो वह खाकी ड्रेस में क्यों हैं हम लोग ऑफिस में खाकी और फिल्ड में फॉजी ड्रेस करेंट हैं क्यों भाई यह क्या है हाइट बढ़ाने के लिए आज कल की फिल्मों में हीरो लोग भी हाइट बढ़ाने के लिए यही करते हैं वह हुआ है तु कुछ ज्यादा यह और यक्ट कर रहा है अभी शांत रह पहले हमारा कश्मीर जाना तो कंफर्म हो जाए नेक्स्ट सो वन मिनट सो सर नागराज जी ने फोन किया था वह इस नागराज जी वह भी आपकी तरह बीस एफ में ऑफिसर है वह जरूर फोन करेंगे मेरा लालन पलन जो है मिलिटरी परिवार में हुआ है वह जो पीछे खड़ा हुआ है ना वह दर असल मेरा छोटा भाई है मैं जैसे नागराज जी का भतिजा हूँ वैसे वह भी उनका भतिजा है सर वह थोड़ा कच्छा है मेरे साथ उसे भी स्लेट कर लिजेगा ना मेल लाइन में खड़े हुआ हुआ के सर थाइंक्यू सर ओक कह रहा हुँ ना जाओ कितनी हाइट है इसकी है ठीकते खड़े हो हाँ ठीक है सर एक मिनट सर नागराज जी का फोन आथा ज़र पूछ के बताईये ना बॉटी टू जोर से सांस लो अपनी छाती फुलाओ सीने में सांस भरके भाया कश्मीर कंफर में भाया न्यूड होकर आइस में गुलाटिया खाते हुए चिल भी यह पीएंगे नहीं हो सकता क्या हुआ आतंकवादियों से देश को बचाने का सपना देखा था हुए आतंकवादियों से देश को हम बचा लेंगे तुम जैसों से देश को बचाना बड़ा मुश्किल पड़ रहा है जा यह से जा बेटा जा तुझे जो भी सही लग रहा है वो कर लेकिन इमानदार रहे ना चूप रही है जी सुभे शाम दुकार में जब बैटता था तब किर-किरी करते रहते थे अब अपने हिसाब से कुछ बनना चाहता है तो बनने दीजे ना बेटा वासू इतर आओ आओ जरा य है ना बेटा छे साल के उमर में पहली बार कमर की डूरी पहनाए थी तब नहीं पहना तो अब क्या पहने है तो मेरी सांस है और यह धागा मेरा आशिरवाद है चाहे कुछ भी हो जाए कभी इसे अपने से अलग मत करना यह हमेशे तेरी रक्षा करेगा अपना खयाल रखना दुकान की आराम की जिन्दगी छोड़ कर मेहनब मजदूरी करने तीन हजार कि राजा बारा जो की जिन्दगी आपी को मुबारक अरे तुम उनको छोड़ो ना ये बताओ बैंगलोर में तुम ट्रेनिंग के लिए जा रहे हो या वहाँ घूमने जा रहे हो दीदी अब कि अगलीव हो तो तु अपनी मा के पास लौट आना हां ठीक है मैं चलता हूं झाल किलो मैं चलता हूं झाल झाल इस जगह को हमारा देश बहुत एहमियत देता है और इसे बचानी के लिए हर सम्हों परियास करता है क्योंकि यह हमारा गौरो है पाकिस्तानी आर्मी 11 लाक मैन पावर वाली हमारी आर्मी को चुनोती दे रही है और उसका कारण यह जमीन है हिंदुस्तान के इज़त को बचाना अब आपके हाथों में है प्रॉड़ प्रॉड़ भी रॉड़ दो भी नहीं को अवीड में को अब सर्फ, प्रॉड़ भीड वूड़ नहीं को यह ज़ा जला। चल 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 यह boy you just follow my instruction we will do the rest देख रहा है अपने मेहिक होया है पता नहीं क्या सोचता रहता है ए वासू चल जल दिया युरा रहता है युरा बस्तों घड है अपना गान चोड़कर इतनी दूर कुछ करने कीरा देसाया हूँ अपने मावाप से नाराज होकर नहीं मैं जब अपना गान चोड़कर चला था तब यही सूचा था कि मेरे गान कि लोग मुझे यह मिलेंगे लेकिन यहां कर पता चला कि अपने गाओं का अकेला मैं ही यहां पर हूँ यहां आते समय जो खुशी थी वो यहां कर गयाब हो गई सोचा था कि आराम वाली नौकरी करूंगा फौज में भरती होने के बाद बंदूक लेकर खड़ा रहना वो भी तनहा कितना मुश्किल काम है यह मुझे अब पता चला जिंदगी अकेले गुजाने पड़े यह अगर यह पहले पता होता तो मैं फौज में भरती नहीं होता एक दूसरे का चहरा देखे कई कई दिन हो जाते हैं यह किसे कयामत से कम नहीं तनहाई तनहाई और तनहाई और यह बात मैं किसी से कह भी नहीं सकता यहाँ जहा तक नजर ले जाओ वहाँ खामोशी ही खामोशी है बैती नदी का पानी बहुत साफ होता है जिसे हम इस्तिमाल करते हैं लेकिन कभी कभी उसमें धूल और मिट्टी भी मिल जाती है और हाँ, फाजी की जिंदगी वैसे हमेशा तनहा नहीं होती और उसे दुश्मनों से लड़ते हुए सर्दी, गर्मी और मच्छनों का भी सामना करना पड़ता है पापा का कहना न मानकर मैंने अपने सर पर बहुत बड़ी मसीबत मोल ले ली ये मेरे बसकन ही है, यहाँ मेरा दिल नहीं लगता मेरा दिल चाहता है कि मैं वापस अपने गाओं भाग चाहूँ, मेरे दिल में ये वात आई ही थी कि अचानक एक दिन क्या हुआ हुआ है अरे क्या हुआ भाई साब क्या भाई तू हमेशा गुमसुम रहता है अज हसकर पुछ रहा है भाई साब क्या हुआ लेकिन हुआ क्या चेक पुस्ट पार करते ही सलामाबाद रोड पर अचानक एक लड़की हवा की रफतार से गाड़ी के साम्द्ट पल भर के लिए तो मेरी जान ही निकल गई थी लेकिन मुझे में जान आ गई थी मेरा दिल पहले मेरे काबू में था लेकिन उससे देखने के बाद अब नहीं रहा तनाई मैं उससे बाते करता हूँ उसकी यादों में खोया रहता हूँ तनाई में मुझे आसपास वही नजर आती है पता नहीं मुझे क्या हो गया अकेले मैं हसता रहता हूँ कल तक मैं तलहा था आज असकी यादे मेरे साथ है स्टाप पता नहीं पिर कब नजर आएगी यह सुचता हूँ नहीं में लिपो चेक पॉइंट 14 कॉलिंग एमर्जनसी फेंस ब्रेक ओवव सर क्या हूँ यहाँ यहाँ पर मेमना फेंसिंग क्रॉस कर रहा था सामने वाले ने गुली मार दी सर तो तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे यही तरीका एड्यूटी करनेगा इस बच्चे को तुम ही बचा सकते थे महिमना था सर सुचा वो नहीं मारेंगे देखो उन्हें इंसानों जानवर में कोई फर्क नजर नहीं आता है वहर किसी को गोली से बारना चाहते हैं उनके मन में किसी के लिए दया भावना नहीं होती है कि बेक्यारफुल यह सर पिकपेटी राइन डेमेस्ट फैंस इंफर्म नागराच इमिडेटली अरे नागराच चाचा जी चाचा जी चाचा जी मैं वासू आपका भती जा मेरा कोई नहीं है यह क्या चाचा जी बरसो बाहत हम लोग मिल रहे हैं और आपके चरे पर उदासी है है तो क्या करूं मैं तुम्हें गले लगा कर मैं चुमा चाटी करूं क्या तेरे बाप ने मेरे साथ धुका किया है और बोला है कि कभी दुबारा मूह मत दिखाना इसलिए मैं तुम सबसे अपना मूह चुपा कर तुम सबसे दूर यहां कश्मीर में सुकर सुकर के जी रहा नहीं करता है रूक यह मैंने यह जा था लेकिन दो मिनिट बाद आकर गले से लग जाएंगे बिलग बिलग कर रोईगे लेकिन आप तो मेरे चाचा यहां है यही सोचकर में हाया था पर मेरी सारी खुशें आपने मिट्टी में मिला दी गलत था है बिल्कुल गलत था है सुन है इधार बेटा इधार आजा कि भाई याले जैसा कहा था आप ऐसे ही चाचा है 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 आजा हुँ ख देख बेटा काम के समय में भी तेरा चाचा नशे में रहता है ऐसा मत सोचना मेरा काम ही कुछ ऐसा है बॉर्डर के फेंसिंग के पास जाता हूं तो दिल की धरकने बढ़ जाती है हाथ पैर कापने लगते हैं टेंशन से रत्ती भर भी अगर पैर उधर चला गया ना तो गय काम से इसलिए हिम्मत जुटाने के लिए थोड़ी सी ले लेता हूं ये मत सोचना कि तुमारा ये जाचा जंग के डर से पीता है ऐसे क्यों देख रहा है अरे एक बार पुराने सेक्टर में फेंसिंग ठिक करने एक जवान गया था फिर विचारा लौट कर ही नहीं आया पता है क्यों उसके हाथ से कटिंग मशिन चूट करके उस तरफ गिर गई थी गोली मार दिया अरे इतनी क्रूरता होती है बार्टर पे बेटा जरा सी चूक हुई कि लोग अपनी जान कमा बैठते हैं पाकिस्तान पे कभी भरोसा मत करना अच्छा बेटा तुम्हारा पोस्ट कौन सा है फ्रेंटियर फूर्थ बारा मुला ठीक ठीक है कभी फिरी होकी आके मिलता हूं सम कल हम लोग जो ऑपरेशन करने जा रहे हैं उसका नाम है स्नेक बाइट यह एक ट्रेनिंग है गाओं में आतंकवादी घुसके जब लोगों को अपने कभजे में कर लेते हैं तो उन्हें नाकाम करने के लिए किस तरह हमें उन पे अटैक करना है कल यही आपको सिखाया जाए हैई कि देखरेक में स्टार्ट कीजिये कल मेरे चुने हुए चार जवाद टेर्रेइस्ट के रूप में गाओं के किसी एक घर में घुसेंगे नासर है वासू ये विशाल रेड्डी जो जोजो थॉमस येस साइज आ जवां जवान्स रेडी या सार मिस्टर मौमद मलिक कल स इन सभी जवानों को अपने घर में रिसीव कर ली चेगा, ओके। वासू, ए वासू! कानम, ए कानम, हाँ, अरे चल्दी इधर आ, आ रही हो, जल्दी हो, जानती है हमारे गाव में टेरिरिस गुसाए हैं, यह क्या कह रही है? सच कह रही हूँ, मिलेटरी वाले भी आये हुए, तो सच बोल रही है, हाँ, ए क्या हुआ? श्ष, कोई दर्वाजा खट-कट आ रहा है, रुप मैं आती हूँ माँ, चल्दी हो, चल्दी हो, कहा है, कहा है, उधर, उधर है, ठीक है, तू उस तरफ जा, इधर कोई नहीं है, उधर देख, रही हो, कहा है, रुप, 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 एक समय को पकड़ झाया है कि अगर गर में अंजान गुसा तो उसे ऐसा फ़कड़ना चाहिए लेकिन यह कोई टेरिस्ट नहीं है हमारे Bcsf के जवान है हमारा ट्रेनिग्स प्रग्राम अरे तुम एक जवान हो मैंने तुम से क्या कहा और तुम ने क्या क्या अपना मास्क उतारो एडियर कवान गाइज जवान जी मेरे पिता जी यानि कि तुम्हारे दादा जी दो दो बीवियां थी उनकी दूसरी बीवी से दो बच्चे हुए थी एक तुम्हारे पिता जी और दूसरे तुम्हारे बड़े पापा यह मैं जानता हूं चाचा जी वो क्या होता है अरे वही निम्बू जूस संत्रा जूस और सोडा उस समय केले का मिलता था घर के पास वाली मंदिर की दुकान से हमेशा वहीं से लेकर पीता था पास सो रुपे उधार हो गए थे चुका नहीं पाया तो दुकान दार ने मुझे दौड़ा दौड़ा कर पी उस समय वह पांच सो रुपे मेरे लिए किसी खजाने से कम नहीं थे मैंने साइन कर दिया यह बात पता नहीं कैसे गाउवालों को पता चल गई और लोग मुझे ताने मारने लगे कि सिर्फ पांच सो रुपे के लिए मैंने अपनी जमीन जैदा सब कुछ छोड़ दी लोग अरे बाप्रे मेरी कमर की डोर कहीं हो गई कुम ही कैसा शूर्ण है और सुबह यहां जो ऑप्रेशन हुआ था उस समय इसकी कमर की डोर गुम हो गई है वह यहीं कहीं होनी चाहिए ऐसा मुझे शक है किसी को मिली क्या वो मेरी मा की निशानी है जान से भी प्यारी है वो नहीं मिली तो मैं सो नहीं पाऊंगा हमारे देश में बहुत सारी चीजें जिसमें से तीन मुख्य है पहली है कमर की डोर, दूसरी मंगल सूत्र और तीसरी है पायल कान खोल कर सुन लो, अगर कमर की डोर किसी को मिली है तो चुपचप लोटा दो अगर किसी ने छुपाने की कोशिश की, तो वो खून क्यूल्टी करके मरेगा इतनी पावर है उसके अंदर, अब देखो कैसे मिलती है, इतरा, इतरा आएगी, क्या है, जरूर आजाएगी, चाचा जी, मुझे पूरा एगी, अरे यार, किसी तरह यह उसे दे दे, तू ही दे दे, मैं खून के उल्टी करके मुदा नहीं, पाता है, यह चाचा जी, इतरा आ मैं फूरीफ है, उसे जानमुझका नहीं लिया था, हाँ पता है, पता है, पता है, आज़ी, देखिए, मेरी सहिली को कुछ नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होगा, नहीं होगा, होगा, वो ना समझे, इस नादानी के प्रायश्चित के लिए उसे क्या करना होगा, आप बत की नहीं कर सकती तुम्हें कर दो तो यह कुछ ना नहीं है तब गोड़े को बाने की बात कर रही है तो मारी नहीं बचेए कुछ मेरी सहीली को कुछ नहीं होना चाहिए कोई बात नहीं मैंने मजाग किया था तुम्हारी सहीली को कुछ नहीं होगा जाओ कि मा तुम कैसी हो अच्छा यह बता तुम्हारे सारे दोस्त कैसे है सब ठीक है मा और तुम्हारे वह ओफिसर ठीक है ना डाइवर क्लीनर सिक्यूरेटी जाड़ुवाला माली सब अच्छे मा अब फोन रखो इतनी जल्दी क्या है बेटा अपनी मा से थोड़ी दिर बात नही अच्छे इंतजार रहता है यूनिफॉर्म में अपने फोटो भीजवा दे कितनी बार बोला है यूनिफॉर्म में फोटो खिचबा कर भेजू यहां पर सब लोग पूछते हैं बेटा सबको तुझे देखना है खासकर मुत तु स्वामी को याद रखना भूलना मन क्या हुआ चोटे क्या बात है वेटा गूर्म ट्रूटी टाइम पर यहां लेटा हुआ अस्मान की तरफ ताक रहा है क्यों मा की आदा रही है क्या हां बिल्कुल ममी की आद सता रही है हर दो दिन में फौन करके कहती आ लेके फोटो भेज़ो अपना फोटो इमांग रही है ना तो फिर भीज दे ना उसे फोटो बेज़ू अरे तु ऐसे बात क्यों कर रहा है अभी तो मुझे गोली मार देगा तो फिर क्या करूं मैं डोल बजांऊ बाजार में नाचू अरे तु इतना चिड़की हो रहा है आप इसे भी एक अच्छे से फोटोग्राफर को वहां ले जाए जहां वो मिली थी कौन वो कश्मीरी लड़की है क्या येस रहने दे बैटा वो एरिया अंजान एरिया है इतनी आसानी से किसे पर भरोसा नहीं कर सकते इसलिए कहते हैं बड़ों के साथ बैठ कर कभी नहीं पीनी च ठीक है कश्मीरी ड्रेस बहुत कुश्यूरत लग रही चाचा जी मेकप को ज्यादा कर लिया है ठीक है जाओ फोटोग्राफर कहा है एए यह तो फोटोग्राफर है कैमरा निकल हमारी फोटो किचो वह देखा कितना वड़ी अचमकाता है जाओ फोटो किच पो यह वोज़ मेरे पीछे आओ क्या बात है जवानसर आप आज बहुत खुश्च नज़र आ रहे हैं ऐसे क्या देख रहे हैं हां नहीं ऐसा कुछ नहीं है मुझे आपसे कुछ पूछना था इसलिए मैं यहां पूछना था हां क्या वो मुझे आपसे हां मुझसे क्या बस आपसे बात करनी थी मुझे ओ ब वासू मेरा नाम कारम मुझे पता है अब मेरे लिए आप काजल है कल आपने बहुत बढ़िया डांस किया था आप बहुत उंचे लेवल की डांसर है लगता कुछ जादी बोली है वैसे आप भी बहुत अच्छे खिलाड़ी है बहुत ज़ल्दी पहचान देते हैं वेटा वासू हसी तो फसी यह मुझे मिस्स मत करना वो बस ऐसे कह दिया मौसम बहुत सुहाना है ना जब मैं आया था तो मुझे अच्छा नहीं लगता था लगता था यह से भाग जाओ फिर सोचता था रुख जाओ बहुत ही इक कंफ्यूस था फैसला नहीं कर पा रहा था आ अपने कंफ्यूशन में क्यों रहते हैं पसंद नहीं आ रहा तो आप अपने गाउं क्यों नहीं चले जाते इंसान को हमेशा उसका दिल और दिमाग जो कहता है उसे वही करना चाहिए तब ही उसे खुशी मिलती है अपना मन मारके एज्जस करके जिन्देगी गुजारने लग अब इससे कैसे समझाओं अब तुम जो मिल गई हो आप थोड़ी देर और यहीं रुख जाओ ना थोड़ी देर का मतला कितनी देर अब दिन भर नहीं पूरा साल कि तुम मेरे पास रुख जाओ जिन्दगी भार के लिए कि पुख जो जो सबसे अच्छा तरीका है पहले जाकर उसे प्यार से समझा अगर वो नहीं मानती है तो उसे उठा लाएंगे मुझ पर भरोसा रख लेंगे न किसको यार तुझे कितनी बार समझाओं मैं हीरो की जो प्रेमिक है न वो उसके चंगोशन निकल गई और उसकी मेरी पाव भाजी वाले से फिक्स हो गई यह तो सही बोला तुने हम एक काम करेंगे उस पाव भाजी वाले को ही उठा लेंगे फिर काजल का कंफूजन क्लियर तब तेरा लव कंफर्म हो जाएगा नहीं ऐस बेवकोंद। और कितने दिनों तक हम इस तरह से खामोश बैठे रहेंगे वो एक एक करके हमारा सर काटता जा रहा है अब हम और खामोश नहीं रह सकते हैं उपर से आने वाले किसी ओरर का इंतिजार नहीं करेंगे हमें ही अब कुछ न कुछ करना होगा एक इंडियन सिर के बदले पाकिस्तान के दस सिर कटने चाहिए तभी उन्हें पता चलेगा कि हम क्या है वो और्डर के किसी भी पाकिस्तानी को हम नहीं छोड़ेंगे हमें अपनी वीरता दिखानी होगी आज के बाद वो इंडिया की तरफ आँक उठा कर भी देखें इस लायक भी नहीं बचेंगे जम्मू कश्मीर के बारा मुला इलाके में भारतिय जवानों के सर कौन काट रहा है आज इंडियन आर्मी ने इसका पता लगा लिया है भारतिय जवानों ने एक का जवाब पत्थर से देने के लिए पूरी तयारी के साथ घेरा बर देखी है भारतिय जन्ता इस जुल्प के खलाप आवा दिखाने के लिए सड़ को पर उतराई है और वो पूरी तरह से इंडियन आर्मी का साथ दे रही है पाकिस्तान संभल जाओ का नारा लगाते हुए जगा जगा मोर्चा निकाला जा रहा है जवान्स आप लोग ऐसी सिच्वेशन कई बार फेस कर चुके करफ्यू के वक्त एंटी सोशल एलिमेंट्स बाहर निकल कर आते और ऐसे मौके पर हमें बहुत ही एक्टिव और सतर्क रहना पड़ता है पबलिक को बचाना हमारी में ड्यूटी है और उन्हें सेफ करते हुए दुश्मन का सामना करना भी हमारी ड्यूटी है हमारा फर्ज सिर्फ बॉर्डर पर युद्ध लड़ना ही नहीं है यह बात आप अच्छी तरह से जामते हैं आर्यू रेड़ी एस सब्सक्राइब वासू अब वोट अपन पाकिस्तान की रहवासियों को आसपास के इलाखों से निकाला जा रहा है दो देश की राजनिती की लड़ाई में आम जनता पिस रही है दोनों तरफ से गोली बारी चारी है देशत के मौहल से हर कोई अपना घरबार छोड़कर दूसरे इलाके में पलाइन कर रहा है पूरे इलाके में अपाव को फैलने से रोपने के लिए प्रशासन हर संभव प्रयास कर रही है स्थिती अभी बी चंता जनक है आक कर रही है झाल झाल ठ獎 नहाः नहाःESE भी म्लिड़ी भी माश धे जिकार सुड़यो अभूडरायो आगयों प्रॉप कर दोड कर दो। मेरे पापा यहां इंडिया में शॉल का बिजनस करते हैं और मैं भी बिजनस के लिए यहां पर आई थी और तुम बढ़ाई के लिए यहां आई थी मैं अपने दादा से मिलने आई थी मेरी दादी पाकिस्तान में है मेरी दादी पहले मेरे दादा के पास ही रहती थी दोनों देश की लड़ाई की वज़ा से परिशान होकर दादी ने दादा से कहा कि आप इंडिया छोड़कर पाकिस्तान में आकर सेटल हो जाईए लेकिन दादा के लिए ये विल्कुल मुम्किन नहीं था उन्होंने मना कर दिया फिर मेरे ममी पापा के साथ मेरे दादी मुझे पाकिस्तान ले गई और दादा यही रह गए पहनी बार जब दादी गई थी तब मेरे पापा सिर्फ बारा साल के थे हमारे आसे सिर्फ बीस किलोमेटर दोर ही मेरे दादाजी रहते हैं इसलिए जब पापा से पूछा मैंने तो उन्होंने खुशी-खुशी मेरा वीजा तयार करवा दिया और दादाजी से मिलने के लिए भेज दिया मैं जब यहां अगर अपने दादाजी से मिली तो मझे वागई बहुत खुशी हुई लेकिन वह खुशी देर तक नहीं रही पाकिस्तानी इंडिया से जाओ पाकिस्तानी इंडिया से जाओ रुको रुको क्या कर रहे हो यह क्या तमार्शाला गाराग है हो क्या रहा है अपनी पोती को पाकिस्तान भेजकर तुम यहां क्यों रुके हो तुम्हें भी पाकिस्तान चले जाना चाहिए तुम्हारा देश पाकिस्तान नहीं है वापस जाओ मैं क्यों जाओ जाओम मैं? यह मेरा गां यह मेरी मिट्टी है मेरे पूरवज इसी मिट्टी में प्याठ वह और यहीं मुझे तनी को मैं अपना भाई-बहन समझता हूँ भारत का हर एक बच्चा मेरा अपना बच्चा किसी भेड को खार के दूसरी जगह लगाओगे तो पनप पाएगा वो वचास बरत से ज़्यादा बीद गए हैं लेकिन यह मसला आज भी जो कातियों है इतने बरसों के बाद मेरी पोती मिलने आई थी उसे मिलके बहुत खुश हुआ लेकिन अफसोस मेरी खुशी ज़्यादा दिन नहीं रह पाई उसे मजबूर हो कि यहां से जाना पड़ा अब वो यह नहीं आपाएगी और आई तो मेरा नसीब पताले तब तक सिंदा रहो या नारा तुमारा मैं मेरी अपरो से कपल पाउगा हुआ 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 कि जा हुआ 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 है ऩरा इता हुआ हैHmm यह हुआ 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 है व्ष्मार्ण आप बहुंत प्रशोबमाइब आप लगज़ कर प्रदूद सबस बहुत कर दो झुझ सब्डिब झाल बालताया जट कर दो कि आपान तो हुआ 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 तो हुआ है कि यहां से कोई भी पाकिस्तानी जिन्दा वापस नहीं जाना चाहिए अगर कोई मिलता है तो उसकी गर्दन उड़ा दो छोड़ना मत जोड़ना मत कि अ कि अ कि कि अ झाल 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 सिच्वेशन बहुत खराब है घर में घुस घुस कर मार रहे हैं मेरा फ्रेंड ने में उससे बात करता हूँ सिच्वेशन नॉमल होने तक में बंद रहेगी ऐसा उसने कहा था तब तक समझदारी से कदम उठाते विए हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्ब करना होगा किसी बड़े ऑफिसर से बात करके भिजवा सकते हैं मुश्किल है पासपोर्ट विजा या किसी प्रूफ के बिना अगर हम पॉलिस के पास जाएंगे तो ये मैटर नॉन बेलेबल होकर के और भी पेचिदा हो जाएगा समझे ये बिचारी फंस जाएगी तो फिर अब क्या करने चाचा जी आप लोग प्लीज इतनी टेंशन मत लीजिए किसी भी तरह मैं अपने गाउं वापस बहुत जाओंगी यहां से सिर्फ चार किलोमीटर दूर ही बॉर्डर है वो किसी तरह क्रॉस कर लूँगी फिर वहां से सोला किलोमीटर दूर ही मेरा घर है बस एलोसी तक आप मेरी हेल्प कर दीजिए बॉर्डर एरिया पे सिक्यूरिटी बहुत टाइट है तुम कैसे क्रॉस कर पाओगी यहां टर्टर के जीने से बहतर है किसी तरह मैं छुपते छुपाते कि बॉर्डर क्रॉस करके निकल जाओं मैं बीस किलोमीटर पैदल चल लूँगी बॉर्डर क्रॉस करना इतना आसान नहीं है तुम समझती क्यों नहीं हूँ कि मुझे अपने गाउं वापस जाना है प्लीज है है इधर आ कि बासू वह लड़की बिचारी वाके यहां नहीं जी पाएगी अलाकि मुझे नहीं कहना चाहिए फिर भी तुमसे कह रहा हूं यहां से तीन-चार किलोमीटर आगे डेथ परंट चौकी है वहां कोई सिक्योटी नहीं रहती अगर तुम इस दड़की को किसी तरह वहां ले जाओ और चुप-चप बॉर्डर क्रॉस करा दो तो मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम होगी बिचारी अपने घर पहुंच जाएगी क्यों ठीक है चासाजी है तुने एक पाकिस्तानी लड़के से प्यार किया यह अपने आप में एक रिस्क है अगर तुसे बॉर्डर तक छोड़ने गया तो और मुसिवत हो जाएगी मैंने पाकिस्तानी लड़के से प्यार नहीं किया जिससे प्यार किया वो पाकिस्तानी है झाल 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 है झाल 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 है कि जिए हैंतने हैं अब तुम जार सुम यहा अकेली जाओंगे नहीं चलूंगे तुम जाव वासु मैं नहीं है ने önसे तुम पर कोई मुसी बताया मैं चली हूंगी वासु देखो इसे मैं सित रिखेते वापस आ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मेरा दिल और दिमाग कह रहा है कि मैं तो बारे साथ चलू इसलिए आ रहा हूं ठीक है कि समारे कि वारे कि अ गुद आख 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 पारे कि अ कि अ हमारे कि अ ख़गा चाहाँ कर लकार चॉटुड़ चॉटु़ बंदे ल면े ढो जागी हॉटुड़ कर दो कर दो कर दो कुछ राओ, तिर दो चटू को और दो का जो। कर दो जो जो प्रम व्हारा का जो जो इंध कर दो जो तो कि जो दो जूए दो ठाओ, जो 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 यह बताओ यहां से तुम्हारे गाओं कितने दूर है सिर्फ आठ किलोमीटर है आठ किलोमीटर चलो हम दूरेस लगाते हैं हाँ हम जल्दी पहुँच जाएंगे चलो हाँ रेडी वान तू थ्री हाँ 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 तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना जानते हो तुम से आगे-ागे चलने की मेरी एक बहुत बड़ी वजा है ताकि तुम आगे चल कर रास्ता भटक कर किसी गड़े में गिरना जाओ कि अगर मुझे पहले पता होता कि तुम इतनी हमत वाली हो तो तुम्हें पहले से ही अपने पास रखता और ट्यूशन लेता तीन हजार किलोमेटर दूर आकर एक लड़की से प्यार करने की हमत तुम में है तो मुझमें हमत नहीं हो सकती क्या झाल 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 कर दो वो रहा मेरा गाव मस्जिद के ओपसे जो घर दिख रहा है ना वही मेरा घर है ठीक है तुम जाओ अब यहां से आगे मेरी जरुरत नहीं रहेगा आथ सु हकाजा नहीं अरुर्या जरुरत के चांध पासू! हुआ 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 हाला सुधरने के बाद मैं जरूर तुम्हारे पास आऊंगी बाद मैं जर्णा झालो न वासुआ है तुम्हारे जर न वासुआ है गया बरहाना मेरी मा और इसकी दादी हमेशा इंडिया के बारे में बाते करती थी मेरे जेट मेरी ननद सब बाते करते थे यहां कदम रखने वाले तुम पहले इंडियन हो बेटा हमारी मा अक्सर कहा करती थी कि इंडियन सच-बड़े दिल वाले होते हैं और यहां हम सब के दिलों में हिंदुस्तानियों के लिए बहुत इज़त है दोनों देशों के सियासत दानों ने हम सब के दिलों में दूरियां पैदा कर दी पहाडी के उस पार जैसे वहां के लोग मारे जा रहे हैं ठीक वैसे ही यहां भी मारे जा रहे हैं जो बिलकुल खलत हो रहा है एलोसी में फेंसिंग होने के बावजूद दोनों देशों के लुग एक दूसरे को अभी भी उसी तरह दुश्मनी की निगाहों से देखते हैं बेटा, हमारी बेटी हमारे पास सही सलामत पहुच गई हमें बहुत खुशी है इसी तरह तुम भी अपने माता पिता के पास सही सलामत पहुच जाओ, यही हमारी दुआ है अब मुझे इजाज़त दीजे, सुबह उने से पहले मुझे एलोसी क्रॉस करनी है मैं भी तुमारे साथ चलता हूँ, कहीं तुम रास्ता ना भटक जाए रहने दीजे, मैं चला जाओँगा, रास्ता मैंने देख लिया है बेटा, हालात सुधरते ही मैं इंडिया आओंगी, मुझे तुम्हारी मा से मिलना है तुम्हारे जैसे होनहार और हिम्मत वाले लड़के के परिवार से मिलकर, मुझे बहुत खुशी होगी जिस दिन आप इंडिया आएंगी, उस दिन मैं अपनी मा से आपको ज़रूर मिलवाओंगा ये मेरा वादा है आपसे, अब मैं चलता हूँ, नमस्ते आपसे, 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 आप अच्छो और ने चोरौ निम्हें ! नो बढ़ू देसे जो नुदक्तेदा! अच्छो पृच्छो अच्छो पॉत्पॉ धर्यूक्तेश्या १ुट्धू अच्छो नहीं ? पाल्पो! वुझी! पाल्पोणेeres! पुरो! पाल्पोणे! पाल्पोणे… प्तवोणे. पालपोणे काबुषिते हिंआ! बोई माल. पाल्पो.. पाल्पो! पाल्पो! मा, मेरी सिंदिकी है, मा, असे बचाना हूँ उस मैरेज इन्वेटेशन का क्या हुआ? बता क्या हुआ? तेरी बेटी को पाकिस्तानी लड़का पसंद नहीं आया? नहीं, उसे पसंद नहीं है. अब मेरी बेटी जिन्दकी वर किसी से शादी नहीं करेगी. ओ, तुमारी बेटी शादी नहीं करना चाहती. तु ये मत भूल, तु एक पाकिस्तानी गवर्मेंट सोवेंट है. तुझे अमारा कानून मानना होगा, तुझे यहां की सरकार का पैसर चाहिए. पर तुझे यहां का लड़का पसंद नहीं. इंडियन लड़का चाहिए तुमारी बेटी को. जा, अपनी बेटी को समझा दे, जा. चलो. हमारे उपर यहां जो अत्याचार हो रहा हुआ हमारी गवर्मेंट को पता है कि नहीं? कैसे पता चलेगा? आज तक यहां की जेलों से कोई जिन्दा लॉट पाया है क्या? सुनने में आया है कि मेरी मौत आचुकी है. इसलिए मैं तुम लोगों से की रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ. वो लोग मुझे मारें. इससे बेहतर है कि तुम लोग खुद मुझे मारतों. मैं दुश्मन के हाथों नहीं मरना चाहता हूँ. वो जब मुझे उठाने आएंगे तो तुम सब लोग मिलके एक साथ मेरे उपर हमला बोल देना. मेरी मौत हर किसी के लिए एक उधारन बननी चाहिए. यहां के लोगों के लिए तो एक लेलकार होगी है. हमारे लोगों के लिए भी एक बहुत बड़ा सवाल हो जाएगा. दूने उस लड़की से प्यार अपनी मर्जी से किया है. इंडिया के लोगों ने तुस से क्या क्या आस लगा रखी होगी. यह तुथ तुझे पता ही है ना? लेकिन तेरा सपना है कि तू भले ही अपने परिवार या देश्वासियों से ना मिले, लेकिन अप्ने प्यार से जरूर मिले सही है ना यहां हम देश्वासियों से मिलने के लिए थड़प रहे हैं और उसके लिए हम सभी कैदी यहां से भागनी की कोशिश में लगे रहते हैं यहां पर जितने भी लोग है उनका सब का अपना अपना वकसद है लेकिन एक मकसद सबका है वो है अपने देश क के जवान हो क्यों बी-स-फ आले प्यार नहीं कर सकते वो सिर्फ बॉर्डर पर लड़ने के लिए ही बने हैं हाँ मैंने उस लड़की से प्यार किया गुना किया लगता है तुम भूल रहे हो कि सरकार अपने खर्चे से तुम्हें 38 हफ़ते की ट्रेनिंग देती है और साथ म हम दोनों यह सिर्फ कैदी है तुम और में एक जैसे है मतलब यहां की गौवर्मिन्ट की नजर में हम दोनों एक समान है क्या का तुने तु और मैं एक समान है मैं अपने देश में रहूं यहार रहू लेकिन तुश गयसा पागल नहीं चाहे जो कुछ हो जाए मेरे साथ यह यहां से तो मैं भाग कर ही रहूंगा। यहां जो हम हिंदुस्तानियों पर बाइंकर अत्याचार किये जा रहे हैं। हम सभी पर जो जुल्म हो रहा है। यहां की सारी बाते मैं इंडियन कौर्वर्मेंट को बताऊंगा। लेकिन यहां से भागने से पहले तुझे तो मैं जरूर खत्म करूंगा। जिससे तुझ जैसा बुझ दिल और मजनुक कभी भी हमारी फौज में आनी की न सोचे। प्रूंसरी में आनी की सारी में आनी की सारी बाते में जरूर्मेंट को न सी पहले जाएंगा। जब तक वो जिन्दा है मेरा मकसद पूरा नहीं हो सकता ये तो तुम लोग जानते ही होगे ना कि आज किसका सर जाने वाला है कि आज किप्ल नहीं है हुँ भुषज भाइ्ट हाँण नेठेधा नेढने indicative अर्फाराउ다 अर्फाराइ साल . . . . . . . . यहां हर किसी की मौत का फैसला सिर्फ मैं करता हूँ अब तेरी बारी है अब तेरी बारी है कि अब कितंगे सकता हुज सकता हुआ जह लुआ हुआ सकता हुआ कि अभ Xi अब ख – अब अहुआ कि अहुआ कि अधिए भाल कि अधिए जा कि अधिए जए दू कि अधिए जग रेडिए नगें फटहुआ कि अधिए राग सिर्ट दूआ तेरे सामने कोई भी आजाए, जीतेगा तू ही, मुझे पहले सी पता था, इसलिए अगर तू यहाँ से निकलना चाहता है, तो तुझे उसे मारने का फैसला करना होगा, पेरी बारा साल की बेटी को नई जिन्दगी इंडिया में ही मिली, यहाँ के डॉक्टर्स ने लाग जान बचाने के लिए, अगर मुझे अपनी जान भी देनी पड़े, तो मैं पीछे नहीं आटूला, वो किसी हालक में लोसी के पार नहीं जाना चाहिए, जहाँ भी दिखे उसे वही भूंदो, और सिर काटके लोसी के पार फेक दो, जब तक वो जिन्दा है, मुझे सुकू तो नहीं मिलेगा, और वो लड़की गदार है, उसे कितना समझाया पर वो नहीं मानी, किलहर! किलहर, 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 किलहर एक लिखागू कर दो ओक सर रहागू हुआurf हुआ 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 कर दो я हुआ ब्री 7 हुआ जो ए placing हुआ प्रोर्राइД वार्फ वार्ण प्र。 बन्यक्स अजग पक खच्लाए क बपकों हो अाइ़र, कि। totalाहिे अजए पुदारीग। कि यहार र cinemat हो फिरे अभ़र के planned cheesy exact कि कि अəषक वांता traditions कि अब ढूमने पर बख़आए कि वमार से सब्के की अज़र इस पीन यह जह समय व बेंग एकम कि अरियो या सहां वर्फटर रेंग ने शव व fifth हrais लेंग वह आजगर उरोसा हुआ है व домой वाज़ा तेरे परिवार को अल्ला चन्न नसीब करें अल्ला के वास्तित यहां से चली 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 जाए यहां से चली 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 चार कि वास्तिता सभ्ल को ढicusर अगल जहां से चीरुर। कर दो कर दोग्राज दो प्जाजेर ईफ झाल मेरा नाम लेकर आई थी पर मैंने तुम सब को शामिल कर लिया वासु काजल हम मरने की नहीं बच्छनी की कोशिच करें हम दोनों को एक साथ जीना है मजे मर जाने दौन verification अई भासु मरने का नहीं जीने का हुसला रे दोना मुझे जिनधा नहीं जीना है वासु तवारे परिवार को यचीन था तुमें मेरे साथ कभी कोई तक्लिफ नहीं होगी तुम हमेशा खुश रहोगी उनको एक टूटेगा नहीं चाहे जो हो जाए वो हमारी वज़े से शहीद हुए है उनके शहादत को जाया नहीं होने दूगा मेरे सौथ इतना जुल्म हुआ है फिर भी मैंने जीने के उमीद नहीं चुड़ी है मेरे माबाप भी मुझे द हो चुका जड़ यहां से बचका निकलेंगे तुम यह होसला रखो यहां से बॉर्डर सिफ आठ किलोमेटर में चाहे मैं फिर कह रहा हूं मात से ज्यादा जिन्दगी का होसला रखो हम जीएंगे और साथ में जीएंगे हाओ जीएंगे जीएंगे हाओ स्था जीएंगे हाओ कि दुल्च का लुट कि बढ़ खाव कि अजयां रभी कि अजयां कि अजया जीएंग कि अ कि अड़ कि बड़ झाल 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 बड़र गड़ गड़ हुआ था हुआ हैं जल्दियो चल्दियो चार उतरस से घैरनो इसे आजा हुआ हुआ है खुटार थादा? हुआ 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 हम लोग फॉरेस्ट के अंदर एंटर हो चुके हैं और सब तरह सर्च कर रहे हैं वो बॉर्डर की तरफ गया होगा और वो अकेला नहीं है साथ में वो लड़की भी है किसी भी सूरत में वो जिंदा नहीं पचिना चाहिए यस सर् काजल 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 जनाम है अलताफ मधिग बोल रहा है यह बोलो पुलर कि हमारे कभजे में लाघ जामारी कि अव्टन इखे नह बहुड़ कि कि अ कर दुच थे लाग्त, स्वें को कि अ कर देखग कि अ कि आये ऊगी बोलो है जनाम है खिरी फट्iens बान तो कि दट दिता प्राइं कि प्राइं कि वॉजरे कुछ दिता दो सिर्ट! कुछ एग!!! यह वॉईएग!!! अ-धग एग! कि इंस रखना है कि अपता है कि अपता है वुणा रखना है मलेक जल्दी लाइन पर आओ मलेक मलेक रिपलाई करो मलेक मलेक रिसीव कर रहे हो मलेक मलेक क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है आजा इंडियन बेसेफ वाले पाकिस्तान में इंडियन आया आजा बड़ा अगे आ मेरे पास बढ़िया आजा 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 पाकिस्तानियों से लड़ने की लोग सोचते भी नहीं है हमसे लड़ना मात से लड़ना है और मैं हू तुम्हारी मात हाँ लड़ मुझ से कमान जब तक कश्मीर पाकिस्तान को नहीं मिल जाता मैं चैन से नहीं रहने तूगा जब तक मेरे जैसे वीर जवान जिंदा है तुझे भारत से एक दिन का भी नहीं मिलेगा हाँ कर दादी पर पर प्रका गजा करेस्ट कर दो खर भारत पिए कर दो कर दो कर दो मुदा कर दो कर दो कर दो प्रूछियो वे ठीजोर जो हुए है कि मैं रहने है लुफ है वे रेगी वहार को ही जय कि अचे से ही कि अचे से बादानि के अचे सरी अचे से है कि अचे सरूफ है शेलि़ को अचे सेर विर शिय बाद दिट। कर दो. मैं चाहूं तो इसी वक्त तुझे मार सकता हूं, लेकिन मुझे तेरी चान नहीं चाहिए, मुझे इंडिया जाना है, और अगर अगर अब तू मेरे रास्ते में आया, तो मैं तेरी लाश्ट पर से भुजूरूँगा। मुझे जिन्दा छोड़ कर गए, तो भी तुम इंडियांस को यहां पाकिस्तान में कोई भी रहम दिल नहीं समझेगा। स्टिल, आय हीट इंडियांस। इतनी नफ़त क्यों तुम हैं इंडियांस से। हम पाकिस्तानियों को सुकून तब मिलेगा जब इंडिया खत्म हो जाएगा। तुम जैसे मरेंगे तब चाकर तुमारे देश को सुकून मिलेगा। दुनिया का कोई भी देश कभी नहीं चाहता कि वो अपने पडूसी से दुश्मन करे। आज अगर इंडिया पाकिस्तान इस्राइल पैलेस्टीन नौर्थ कोरिया सौथ कोरिया दुश्मन बनकर एक दूसरे से लड़ रहे तो उसकी वज़े सिफ तुम जैसे लोग है। अपना स्वार्थ छोड़कर देश हित्मिस सोचकर आपसी दुश्मनी बोलकर एक दूसरे के साथ रहना चाहिए। पड़ोसी देश को दुश्मन समझकर अपनी जान कवाने वाला देश्वक्त नहीं होता। वैसे सारे पाकिस्तानी तुझ जैसे कमीने भी नहीं होते। इंडियन्स पाकिस्तानीों को मिट्टी में मिला देंगे। ऐसा ही सोचते होंगे ना। हम अगर इसा सोचते न, तो तुमारे देश के लड़की को पहुचा नहीं आ नहीं हाता। पाकिस्तान से बर्सों से चली आ रही दुश्मनी को एक तरफ करके, दोनों देशों ने आपस में मिलकर एक ऐसी संधी बनाई है। जिसमें एक दूसरी के देश में कैद, दोनों देशों के कैदियों को रिहा कर दिया गया। अपना वादा निभाते हुए भारत ने अपने जेल से 23 पाकिस्तानी कैदियों को रिहा कर दिया है। इस संधी के पीछे भारत के एक जाबास सिपाही वासू का बहुत बड़ा हाथ है। दोनों ही देशों के प्रमूखों ने इस संधी को एक खास उपलब्धी बताई है। पाकिस्तान के जेल से छूट कर आए हुए लोग आज अपने परिवार के साथ हसी खुशे से जिंदगी गुजार रहे हैं। कर दोनों ही ऑपने जाए है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो